हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फोर्थ का chapter number ten, patterns and design. So ये ऑलरेडी आपने क्लास थर्ड में किया था प्ले विद पैटर्न, सेम उसी को जो है इन्होंने आगे की तरफ बढ़ाया। थोड़ा सा मीन्स क्वेश्चंस आपके थोड़े से मुश्किल होंगे, जैसे वहाँ पर सीक्रेट मैसेज था सेम चीज़ यहाँ पर भी रहेगी, लेकिन थोड़ा सा एडवांस उससे रहेगा यहाँ पर। अब वहाँ पर आपने नंबर पैटर्न किया था, अलग अलग चीज़ें की थी, तो सेम चीज़ अब यहाँ पर है, नंबर के पैटर्न होंगे या फिर आपके अल्फ़ाबेट्स हो जाते हैं जैसे ए बी सी, तो अल्फ़ाबेट का पैटर्न होगा, या फिर कोई भी जैसे यहाँ पर एक आ, इसके अंदर इस तरह से कोई ट्रायंगल उल्टा या सीधा जैसे भी वो ड्रॉ करेंगे, तो सेम इस तरह के जो है बहुत सारे पैटर्न अब यहाँ पर हमें देखने हैं एंड then उन्हीं के अकॉर्डिंग हमें वो चीज़ को आगे बढ़ाना है, कंप्लीट करना है कि आगे क्या हो सकता है। सो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया है observe the number pattern and extend, यानी कि इसको जो है हमें आगे की तरफ बढ़ाना है इस पैटर्न को देखकर कि आगे इसमें क्या हो सकता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर है two thousand four hundred and sixty two, then two thousand four hundred sixty four, then two thousand four hundred sixty eight. So यहाँ पर देखो कितना ऐड हुआ है, यहाँ पर टू, देन यहाँ पर फोर। ओके, सो नेक्स्ट जो है इस तरह से चलेंगे तो हमारा क्या हो सकता है सिक्स। ओके, टू का टेबल जो है वो साथ में ऐड होगा। सो अब हमें क्या करना पड़ेगा, टू फोर सिक्स एट में ऐड करना पड़ेगा सिक्स। सो आंसर कितना रहेगा two four seven four. Okay, two का टेबल ऐड हो रहा है। सो आगे क्या होगा, एट को हमें ऐड करना है। सो जो आंसर आया है उसमें हम ऐड करेंगे एट, यानी कि इसके अंदर हमें एट ऐड करना है। सो आंसर रहेगा टू फोर एट टू। अब कितना ऐड करेंगे टेन। सो टेन ऐड करेंगे तो आंसर कितना हो जाएगा टू फोर नाइन टू। सो इस तरह से जस्ट हमें नंबर चेक करने की उसमें कितना ऐड हुआ है या फिर सब्ट्रैक्ट हुआ है। अब यहाँ पर देखो seven thousand three hundred fifty three, okay, and then उसके बाद उन्होंने बढ़ाकर उसे किया क्या किया है seven thousand three hundred fifty eight. So यहाँ पर कितना ऐड हुआ है फाइव। सेम चीज़ यहाँ पर फिर से फाइव ऐड हुई है, यानी कि सेम नंबर बार बार रिपीट हो रहा है, यानी कि ऐड हो रहा है और वो क्या है फाइव। तो हर एक नंबर में हमें क्या करना है फाइव ऐड करना है। सो यहाँ पर हम फिर से फाइव ऐड करेंगे, सो सिक्सटी थ्री से सिक्सटी एट हो जाएगा। देन अगेन फाइव ऐड करना है तो कितना हो जाएगा seven thousand three hundred and seventy three. Okay, then again five add करेंगे seven thousand three hundred and seventy eight. Now ये क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ है एक्चुअली। देखो यहाँ पर क्या दिया इन्होंने, seven thousand sorry three thousand seven hundred twenty six and three thousand seven hundred sixty three. Okay, अभी बढ़ा दिया लेकिन देन उसके बाद फिर से घटा दिया। सो, इसमें जो है एक क्लियर नहीं है कि आपको कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। सो ये क्वेश्चन हम नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो four thousand one hundred sorry one hundred eleven, five thousand one hundred eleven, six thousand one hundred eleven. So next क्या होगा फोर फाइव सिक्स, नेक्स्ट होगा seven thousand one hundred eleven, eight thousand one hundred eleven and nine thousand one hundred eleven.
ना अब यहाँ पर देखो six thousand two hundred fifty, six thousand three hundred, six thousand three hundred fifty, next will be six thousand four hundred, six thousand four hundred fifty and six thousand five hundred. So इस तरह से आपको क्या जस्ट वो नंबर को ऐड करके सब्ट्रैक्ट करके आपको जो अपना आंसर मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखो क्या हुआ है, four thousand five hundred ten, then again है four thousand five hundred fourteen, so add हुआ है कितना four, then again four. So यहाँ पर क्या हो रहा है, फोर फोर ऐड हो रहा है, सो यहाँ भी हम फोर ऐड करेंगे, forty two sorry twenty two हो जाएगा। Now next will be four thousand twenty six, four add किया, देन अगेन इसमें हम फोर ऐड करेंगे, so four thousand five hundred and thirty. Now two thousand three hundred forty five, forty six, forty seven, so ना नेक्स्ट क्या होगा, forty eight, two thousand three hundred forty nine and two thousand three hundred fifty. इस तरह से वो नंबर आगे आगे बढ़ते रहेंगे। Now nine thousand three hundred twenty three, अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन माइनस चल रहा है। सो नेक्स्ट क्या होगा, ट्वेंटी, उसके बाद nineteen, then eighteen, nine thousand three hundred and eighteen, five thousand two hundred fourteen, twenty four, thirty four. अब क्या हो रहा है, यहाँ पर ऐड कर रहे हैं और कितना, टेन। सो नेक्स्ट हम टेन ऐड करेंगे तो कितना होगा, five thousand two hundred forty four, five thousand two hundred fifty four and five thousand two hundred sixty four. Now next है one thousand nine hundred forty six, then आपका बन रहा है one thousand nine hundred fifty six, sorry fifty one. So यहाँ पर जो है आपका कितना नंबर ऐड हुआ है, one thousand nine hundred sorry forty six में आपको बताना है, अगर उसको इतना बनाना है, आपको फिफ्टी वन बनाना है तो कितना ऐड करेंगे, फाइव। सेम यहाँ पे फिर से फाइव ऐड किया, यानी कि कौन सा नंबर ऐड हो रहा है, फाइव। सो नेक्स्ट भी क्या होगा, फाइव। सो ये क्या बन जाएगा, sixty one. Now sixty six and next will be seventy one. सब में हमें क्या करना है, जस्ट फाइव फाइव नंबर को ऐड करना है। अब यहाँ पर पैटर्न दिया उसको फॉलो करना है। सो एक बार इस तरह से है, बिल्कुल कोई उसका इमोशन नहीं है, then sad then smiley. So बिल्कुल सीधा, देन सैड देन स्माइली, कोई भी इमोशन नहीं, सैड एंड स्माइली। सो इस तरह से आप ये क्वेश्चंस कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट है, यहाँ भी हमें जो है पैटर्न को फॉलो करना है, कंप्लीट करना है, ये आपकी बुक में भी है। पहले फ्लावर का वन पेटल्स है, then two three four. So next क्या होगा, one then two and next will be three, और उसके बाद जो है आपका फ्लावर कंप्लीट हो जाएगा। नाउ यहाँ पर एक एरो नीचे है, एक ऊपर है, एक नीचे, सॉरी ऊपर है, एक नीचे, एक ऊपर, एक नीचे। सो सेम चीज़ हमें फॉलो करनी है, ऊपर नीचे, ऊपर एंड नीचे।
सो, इसी तरह से हमें जो इसे नेक्स्ट आगे भी फॉलो करना है। सो, आपके जो भी Patterns हैं वो ऑलरेडी वहाँ पर दिए हुए मिलेंगे। आपको जस्ट क्या करना है, उन्हें चेक करना है कि कौन सा मीन्स वहाँ पर फॉलो हो सकता है। अब देखो यहाँ पर ये इस तरह से था, ओके, then ये वाला आ गया। अब इसके बाद में क्या हुआ, एक सेम उसका नीचे की तरफ ड्रॉ करना है। ये वाला आया तो क्या होगा, इसका सेम दूसरी साइड ड्रॉ करना है, एक तो इस तरफ है और दूसरा इस तरफ है। फिर से हमारा सेम फॉलो हो जाएगा, ओके। और देखो अब इसके दो वे हो सकते हैं, या फिर ये हो सकता है कि पहले ये ऊपर था, then इस डायरेक्शन में आया तो अब कहाँ होगा, नीचे आएगा। अब नीचे आएगा तो एक नीचे और एक ऊपर। नेक्स्ट आगे वाला कहाँ होगा, इस तरफ बनेगा, एक का फेस इस तरफ होगा, दूसरे का फेस इस तरफ। ना अब इससे जो है हमें अलग अलग Patterns बनाने हैं, कोई भी Patterns आप बना सकते हो यहाँ पर, जैसे ये हो गया एंड then उसके बाद में ये, सो सेम मैं यही पैटर्न यहाँ पर फॉलो कर रही हूँ, जस्ट दो का ही। और आप चाहो तो आप कोई अलग पैटर्न भी यहाँ पर बना सकते हैं। सो मैं सिर्फ यही चीज़ फॉलो कर रही हूँ यहाँ पर और कोई पैटर्न नहीं बना रही हूँ। Now next ये यहाँ पर दिया है, अब आपको बना बताना है कि आगे क्या होगा। अब देखो इस तरह से जो लाइंस जा रही हैं इनकी, ओके, जो इस तरह से हैं वहाँ पर ये एक ही चीज़ फॉलो हो रही है, इस तरह से डायगोनल में जो भी रहेगी। सो मैं सिर्फ ये लाइन लगा रही हूँ कि पता रहे कि कौन सा डायगोनल डायगोनल यहाँ पर बन रहा है। सो ये हो गया हमारे सारे डायगोनल्स। नाउ यहाँ पर हमें लगाना dot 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 dot, okay. Then dot के बाद फिर से ये लाइन वाला आएगा। सो यहाँ पर हमारी लाइंस रहेंगी ये वाली रो में ऑलरेडी लगी हैं दो। Then उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या हो जाएगा, पूरा इस तरह से बना देना उसको गोल गोल, मतलब पूरी तरह से उसको कवर कर देना है। Then next फिर से डॉट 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 डॉट, और ये डॉट पूरे उसमें जो भी आपका डायगोनल है उसके अंदर है सब में रहेंगे। Then lining, और लाइनिंग इस तरह से है, मैंने पिछले वाले में गलत बना दी, इस तरह से आपकी लाइनिंग्स रहेंगी। Then ये फिर से उसको कलर करना है पूरा, एंड then again वही आपका क्या रहेगा, dot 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 lining and ये again dot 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 lining and complete, then dot dot dot. So इस तरह से आप जो इसको कंप्लीट कर सकते हैं। ना अब यहाँ पर भी पैटर्न दिया जिसको आपको आगे कंटिन्यू करना है। अब एक जो है इस तरफ है, then right side में है, ठीक है, एक आपका राइट साइड, एक left side, right side left side. So next यहाँ पर रहेगा, then एक इस तरफ और एक इस तरफ, ओके। यहाँ पर फ्लावर है, लीफ है, फ्लावर है। सो नेक्स्ट क्या होगा, आपका लीफ बनेगा, ओके। एंड नेक्स्ट क्या है, फ्लावर बनेगा।
देन अगेन एक लीफ बनेगा एंड देन फ्लावर. अब यहाँ पर देखो ट्रायंगल्स बनाए हैं, क्लियर है, ओके। ट्रायंगल तो हम इजीली बना सकते हैं। अब ट्रायंगल में उन्होंने क्या किया है, अ, एक पार्ट को जो उन्होंने कलर किया, और कौन से वाले पार्ट को कलर किया, एक बार इस तरफ, एक बार ये, ये एंड दूसरा, ठीक है। एक बार लेफ्ट साइड को कलर कर रहे हैं, एक बार राइट साइड को, लेफ्ट राइट इस तरह से। नाउ इसमें क्या है, पहले यहाँ पर दो लाइन है, सर्कल को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया, जैसे हाफ से हाफ एंड क्वार्टर में हमने किया था। सो फोर पार्ट में डिवाइड किया, देन यहाँ पर उसके बाद एक आगे चले गए, देन यहाँ पर गए तो फिर यहाँ पर आ जाएंगे, फिर से वही वाला इनका फॉलो हो जाएगा, यानी कि वो इस तरह से घूम रहे हैं। इस तरह से घूमते हुए एक एक जगह पर वो उसको लाइन बना रहे हैं। अब यहाँ पर रेक्टेंगल है, सर्कल है, रेक्टेंगल है, circle, rectangle, circle. Now A B C D E F G H I J K L M N O P, A B उसके बाद बी सी, यानी कि ये वाला जो लास्ट वाला है वो फिर से लेंगे, देन उससे नेक्स्ट लेंगे सी डी, सी डी के बाद डी फिर से लिया ई, अब ई के बाद क्या आता है एफ, एफ फिर से लेंगे, उसके आगे वाला जी, जी फिर से लेंगे एच, और एच के साथ उसका नेक्स्ट नंबर। अब यहाँ पर क्या है, दो ट्रायंगल से एक बार एक दूसरे की तरफ फेस कर रहे हैं और एक बार एक दूसरे के अपोजिट। तो सेम चीज़ हमें बनाना है, यहाँ पर अपोजिट फेस कर रहे हैं तो अब हमें बनाना है एक तरफ फेस करते हुए इस तरह से, then next will be opposite, फिर से एक दूसरे की तरफ फेस करते हुए, then next will be opposite. अब यहाँ पर, अ, फेसेस बने हैं स्माइली, देन उसके बाद एक रोता हुआ है इस तरह से, एंड एक की जो है आंखें बड़ी हैं और थोड़ा ज़्यादा हंस रहा है। सो इस तरह से आपको बनाने। Now ice cream apple, ice cream apple, so next will be ice cream, then apple, and then next will be ice cream. So इस तरह से आप ये पैटर्न, उन आपको ये जो पैटर्न्स है ना उनके आंसर आपको वहीं मिल जाएंगे, आपको कहीं भी मीन्स अलग से कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपको वो पैटर्न को या जो नंबर दिया है उसको अच्छे से चेक करना है। जैसे इसमें देखो 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, बिकॉज यही चीज़ यहाँ फॉलो हो रही है। 101, 202, 303। अब देखो क्या आ रहा है, आगे पीछे का नंबर सेम आ रहा है और बढ़ रहा है। पहले 1 था, 2 हुआ, 3 हुआ, अब 4, और आगे और पीछे दोनों नंबर सेम रहेंगे और बीच में इनके 0।
Fifty, hundred, one fifty. So fifty, hundred, one fifty, आगे क्या होगा, हंड्रेड हंड्रेड बढ़ रहा है, सॉरी फिफ्टी फिफ्टी जो है वो बढ़ रहा है, सो हमने बढ़ा दिया टू फिफ्टी एंड थ्री हंड्रेड। उसके बाद भी कुछ है A B C D E N F, so इस तरह से हम उनको कर सकते हैं। Two seventy, three seventy, four seventy, seventy same है, बस टू थ्री फोर उसको बढ़ा रहे हैं, so five seventy, six seventy, seven seventy, twelve, twenty three, thirty four. अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर देखो जब आप इस नंबर में इलेवन ऐड करोगे तो ये मिलेगा, देन आपको फिर से इलेवन ऐड करना है तो ये मिल रहा है। ओके, तो हमें यहाँ पर आगे भी क्या करना होगा, इलेवन ऐड करना पड़ेगा। So forty five, then again fifty six and next will be sixty seven. क्या किया, जस्ट इलेवन को ऐड किया। अब यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट वाले में देखो एटी टू है, उसके बाद सेवेंटी टू आ रहा है। ओके, तो हमने क्या किया, माइनस किया है कितना, नाइन। ओके, उसके बाद सेवेंटी टू जब हमारा आंसर आ गया, सो सेवेंटी टू में से नेक्स्ट हम जब कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, फिर से उसमें माइनस हो रहा है नाइन। सो सेम हमें करना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारा क्या है, सिक्सटी थ्री है। सिक्सटी थ्री में से अब देखो मुझे आंसर नहीं पता तो मैं क्या करूँगी, नाइन माइनस करूँगी। फिफ्टी थ्री हो गया। अब फिफ्टी थ्री में से नाइन माइनस किया forty five and forty five minus nine thirty six. अब देखो ये क्या बन गया, नाइन का टेबल, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फाइव फोर, नाइन सेवन ज़ा नाइन एट ज़ा नाइन नाइन ज़ा। नाउ नेक्स्ट है nine hundred, eight hundred, seven hundred, six hundred, five hundred and four hundred. Okay, now Z Y X. So एक एक जो है वो मीन्स uh, पीछे जा रहा है, उल्टा जा रहा है। So W X Y Z V N U, U V W X Y Z. Okay, now five hundred A four fifty, then four hundred. So क्या हो रहा है यहाँ पर, कम हो रहा है कितना कितना, fifty fifty. So three hundred and two hundred fifty. यहाँ पर था ए डबल ए बी, तो आगे क्या होगा, double B, then C and double C. Ninety eight, उसके बाद में दिया है यहाँ पर eighty seven. So ninety eight minus eighty seven कितना हो रहा है, इलेवन। यानी कि अब क्या कर रहे हैं, इलेवन इलेवन को कर रहे हैं वो माइनस। सो सेम हमें यहाँ पर भी इलेवन को माइनस करना पड़ेगा। सो फाइव एंड सिक्स, फिर से इलेवन माइनस किया फाइव एंड फोर, फिर से इलेवन माइनस किया तो थ्री एंड फोर। अब ये जो है ऑलरेडी आपकी बुक में भी है, यहाँ पर दो जो है रो हैं आपके ऊपर की तरफ जा रहे हैं, देन दो नीचे की तरफ, फिर तीन ऊपर की तरफ, तो अब क्या होगा, तीन नीचे की तरफ। ओके, सो नीचे की तरफ बना देंगे हम।
आगे क्या होगा, आ, देखो इसके इसके भी दो वे हैं, या तो तीन चार ऊपर की तरफ, चार नीचे की तरफ, ओके। या फिर सेम चीज़ आप रिपीट कर सकते हो कि दो ऊपर की तरफ और दो नीचे की तरफ, देन तीन ऊपर की तरफ एंड तीन नीचे की तरफ। सो इस तरह से भी आप कर सकते हो, या फिर दूसरे वे में करना चाहो कि तीन ऑलरेडी हो गए, देन यहाँ पर आपके फोर एरो बनेंगे ऊपर की तरफ एंड देन फोर नीचे की तरफ, थ्री एंड फोर। सो दोनों वे में आप ये कर सकते हो। सो, इस तरह के क्वेश्चंस आपके इस चैप्टर में रहेंगे। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And that's all for today and please like share and subscribe. Thank you.